इनसाइडर्स, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz चैनल। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं services in Angular. Angular में सर्विस कैसे यूज़ की जाती है और Services होता क्या है, इसके बारे में देखेंगे with the help of example. उससे पहले एक नज़र डाल लेते हैं पिछले वीडियो में हमने क्या सीखा है और आने वाले वीडियो में क्या सीखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अपनी शीट्स पे आते हैं और इस शीट पे आपको जैसा कि दिख रहा है ट्वेंटी फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो चुका है कस्टम डायरेक्टिव तक। अब बचा है एंगुलर सर्विस के बारे में। एंगुलर सर्विस में हम सर्विस के बारे में देखेंगे और मैं बता दूं कि इसके बाद जितने भी पॉइंट है सारे इंपॉर्टेंट है, कोई भी पॉइंट मिस मत करना, नहीं तो प्रॉब्लम होगी, ठीक है। क्योंकि इतने इसके बाद जितने भी पॉइंट हैं सारे के सारे पॉइंट में मैं प्रोजेक्ट से रिलेटेड कवर करने वाला हूँ, ठीक है। क्योंकि बूट स्ट्रैपिंग इंटीग्रेशन आप देख सकते हो यहाँ पर, और Angular routing, dynamic routing, modify module specific routing, तो ये सारे के सारे चीज़ ऐसे मॉड्यूल हैं, ऐसे टॉपिक है जो कि इसके बिना प्रोजेक्ट कंप्लीट होंगे ही नहीं। तो आने वाले वीडियोस एक भी मिस मत करना, पिछले मिस कर दिया तो कोई बात नहीं, लेकिन ज़रूरी वो भी था। अगर आप नहीं देखे तो मैं यही रिकमेंड करूँगा आप, आप उसको पहले देखें तब इसको देखें, नहीं तो समझ नहीं आएगा। तो सिंपली अब हम क्या करेंगे, एंगुलर सर्विसेज देखने वाले हैं। एंगुलर सर्विसेज में हम सबसे पहले तो प्रैक्टिस करेंगे अपने कोड पे आगे, ठीक है। तो मैं अपना विजुअल स्टूडियो कोड ओपन कर चुका हूँ और यहाँ पे दो फाइलें हमने ओपन कर रखी है। पहला है app component dot T S, दूसरा है app component dot H T M L. यहाँ पर हम बनाने वाले हैं Services. तो Services बनाने के लिए सबसे पहले हमें फ़ाइल क्रिएट करनी पड़ेगी सर्विस की। तो उसके लिए हम सी एल आई का यूज़ करेंगे। तो सी एल आई में हम सिंपली टाइप करेंगे N G, G for generate, S for service and यहाँ पे सर्विस नेम। तो सर्विस नेम मैं देता हूँ यूज़र डेटा। यूज़र डेटा अब जैसे मैं हिट किया तो ये दो फाइल क्रिएट करेगा, user data spec dot T S, user data service dot T S. अब मैं बता दूं जितने कंपोनेंट या सर्विस या मॉड्यूल या जो भी बनाते हो इंटरफेस, सभी में स्पेक फाइल ज़रूर आती है, तो आप स्पेक फाइल को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। देखो ये भी क्रिएट किया है दो फाइल, यहाँ पर आते हैं चेक करते हैं, ये फाइल आ गई user data service dot T S, user data spec dot T S. तो मैं बताऊँ इसको आप रिमूव भी कर सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि रिमूव मत किया करो, क्योंकि एंगुलर वाले इतना बेवकूफ़ नहीं है कि वो तुमको एक फ़ाइल एक्स्ट्रा देंगे, ठीक है। क्योंकि ये टेस्टिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। जब आप कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट बनाते हो तो उसमें स्पेक फाइल की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस ही फील होगी, तो इसलिए ये फ़ाइल डिलीट करने की आदत छोड़ दो और ये फ़ाइल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर अननेसेसरी होती तो जैसे Angular 15 में इन्वायरमेंट फोल्डर हटा चुके हैं, यहाँ पे भी इन्वायरमेंट फोल्डर हटा दिए होते, हटा दिए हैं, उसी तरीके से स्पेक डॉट टी एस भी हटा देंगे, ठीक है। लेकिन इतनी नेसेसरी नहीं है, इस वजह से स्पेक फाइल को वो अभी भी रखे हैं, तो आप लोग भी इसको डिलीट मत किया करो, ठीक है। ये बहुत अच्छा प्रैक्टिस का वो नहीं है।
चलो अब हम आते हैं अपने कोड पे। तो हमारी फाइल क्रिएट हो चुकी है। थोड़ा सा अपने सर्विस फाइल के अंदर जो कोड लिखा है उसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। यहाँ सिंपली एक डेकोरेटर है जो कि यहाँ ये सारे एक्सपोर्ट क्लास और हमारे कंस्ट्रक्टर लाइफ साइकिल हुक को कंज्यूम करके रखा है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर सिंपली एक मेथड बनाएंगे। मेथड रिटर्न टाइप का बनता है। यहाँ पे जो भी सर्विस के अंदर मेथड बनेगा रिटर्न टाइप बनेगा। तो सिंपली मैं देता हूँ गेट ऑल डेटा और इसको पैरेंथेसिस में दिया, curly bracket open and close. अभी मेथड बना। अब यहाँ पे मेथड को हम रिटर्न कराएंगे। रिटर्न क्या कराएंगे, डेटा रिटर्न कराएंगे। तो रिटर्न एरे, एरे के अंदर क्या होगा, ऑब्जेक्ट होगा हमारा। ऑब्जेक्ट के अंदर क्या होगा, एक डमी डेटा होगा। तो डमी डेटा मैं टाइप करता हूँ नेम, नेम में मैं पास कर देता हूँ आशीष, कॉमा यहाँ पे मैं पास करता हूँ और सारे डेटा जो नेसेसरी हो, जो आपको हिट करना हो, कॉमा यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ ईमेल। तो email should be like email type, ठीक है। ईमेल टाइप का मतलब हुआ कि अगर आप ईमेल दे रहे हो तो एट द रेट सब डोमेन वगैरह यूज़ कर सकते हो। सपोज़ मैं Example के तौर पे ले रहा हूँ Ashish at the rate Gmail dot com, ठीक है। हालांकि एक्चुअल ईमेल नहीं है, लेकिन ये एक डमी ईमेल का डेटा मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सिंगल डेटा लिया। अब एक काम करते हैं, इस ऑब्जेक्ट को सिंपली हम कॉपी करेंगे, यहाँ पर कॉमा लगाएंगे और पेस्ट कर देंगे, अगेन कॉमा लगाएंगे, पेस्ट कर देंगे, ठीक है। फिलहाल तीन डेटा चाहिए हमें। यहाँ आशीष लिया, यहाँ मैं ले लेता हूँ अभी, और यहाँ मैं कर देता हूँ थर्टी, और सिंपली यहाँ पे आशीष लिया अभी कर देता हूँ, और यहाँ पे कर देता हूँ ऐसे वी, यहाँ पे मैं कर देता हूँ ट्वेंटी फोर एंड सिंपली यहाँ पे कर दिया सेव, ठीक है। तो सिंपली हमने तीन डेटा यहाँ पे ले रखा है सर्विस के अंदर और हमारी सर्विस फाइल कंप्लीट हो गई है। अभी हमें इस पर कुछ नहीं करना। अब आपको एक चीज़ और बता दें, सर्विस दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एक जैसे मैंने अभी किया, यहाँ पे आप सारा मॉक डेटा रख कर डायरेक्टली आप कॉल करा सकते हो अपने कंपोनेंट पे, ठीक है, सर्विस सब्सक्राइब कर सकते हो। बट मैं रिकमेंड करूँगा कि आप एक मॉक डेटा अलग बनाओ और उसको get, post, put, delete, edit इन सारे के थ्रू यूज़ करो। अगर इस टाइप के वीडियो आपको देखना है तो आपको आई बटन पे बहुत सारे प्रोजेक्ट के लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से आप प्रोजेक्ट समझ के आप समझ सकते हो कैसे सर्विस वर्क होता है, ठीक है। अब हम आते हैं अपने ऐप कंपोनेंट डॉट टी एस पे। सो बेसिकली यहाँ पे एक हम वेरिएबल क्रिएट करने वाले हैं। वेरिएबल का नेम होगा ऑल डेटा। ऑल डेटा जो होगा हमारा ब्लैंक एरे टाइप का होगा, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे हम यूज़ करेंगे कंस्ट्रक्टर।
तो कंस्ट्रक्टर यूज़ किया हमने क्योंकि कंस्ट्रक्टर सबसे पहले प्रोजेक्ट में हमारे हिट होता है। और उसके बाद यहाँ curly bracket open and close. Constructor के अंदर हम क्या करेंगे, अपनी सर्विस को इंजेक्ट कराएंगे। सर्विस को इंजेक्ट कराना मतलब हुआ कि सर यहाँ से हम डायरेक्टली सर्विस को इंजेक्ट जब कर लेंगे तो सर्विस के अंदर जो भी मेथड होगा, जो भी सर्विसेज होगी, जो भी चीज़ होगा उसको मैं यूज कर सकता हूँ यहाँ पर। तो सिंपली मैं क्या करूँगा, यहाँ पे हम प्राइवेट प्रॉपर्टी लेते हैं और यहाँ टाइप करते हैं एपीआई, सिंपली लिखते हैं एपीआई कोलन अपने सर्विसेज का नाम। तो मैं यहाँ पर सर्विस का नेम देता हूँ यूज़र डेटा सर्विस, ये रहा गया। तो ये ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएगा। आप ऊपर टॉप पे देखेंगे तो user data service automatically import हो चुका है, ठीक है। अब आपको सिंपली करना कुछ नहीं है, अब इसका सारा का सारा मेथड, इसका सारा का सारा डेटा आप यूज़ कर सकते हो। तो मैं इस करली ब्रैकेट के अंदर आता हूँ और यहाँ सिंपली टाइप करता हूँ दिस डॉट ऑल डेटा, मतलब ये जो हमने वेरिएबल ब्लैंक टाइप कर लिया है इसमें मैं सारा डेटा ले रहा हूँ। किस चीज़ का, अपने सर्विस के अंदर जो डेटा है। तो सर्विस के अंदर क्या है, this dot A P I dot A P I dot get all data, ठीक है। तो अब गेट ऑल डेटा का सारा का सारा डेटा किस पे आ गया, हमारे ऐप ऑल डेटा के अंदर आ चुका है। अब यहाँ पे आप चेक, तो सिंपली अब हमें करना ये है कि फिर से आते हैं कंपोनेंट पे और यहाँ पे हम अपने मेथड को कॉल कर लेते हैं और स्ट्रिंग सेव करा लेते हैं। अभी यहाँ पे हमारा एरर दे रहा है, एरर इसलिए दे रहा है कि टाइप इस टाइप का डेटा है इज़ नॉट असाइनेबल, तो इसको मुझे बताना पड़ेगा कि ये एरे किस टाइप का है। तो यहाँ पे मैं काम करता हूँ, कोलन करता हूँ, एनी टाइप करता हूँ, ठीक है, कि ये डेटा हमारा एनी टाइप का हो सकता है, एनी ऑफ ऑब्जेक्ट हो सकता है। बस सिंपली इतना करने के बाद अब आपको अपने एच टी एम एल पे आना है। एच टी एम एल हमारा ये रहा और यहाँ पे मैं एक टेबल लेता हूँ, टेबल, टेबल के अंदर टी हेड लेता हूँ, टी हेड के अंदर हम टी डी लेते हैं और टी डी के अंदर सबसे पहले डेटा है नेम, इसको मैं मल्टीपल टाइम कॉपी करूँगा, पेस्ट कर लूँगा। नेम है, एज है एंड लास्ट वन ईमेल है, ठीक है, ईमेल। अब इसी तरीके से हम टी बॉडी लेंगे, टी बॉडी, टी बॉडी के अंदर होता है एक टेबल रो, टेबल रो के अंदर होता है टी डी। अब टी टेबल रो के अंदर हम क्या करेंगे, अपने डेटा को एक फॉर लूप में लेंगे, ठीक है, जो कि स्ट्रक्चर डायरेक्टिव का पार्ट है, जो कि मैं पिछले वीडियो में कवर कर चुका हूँ ऑलरेडी। तो अगर आपने नहीं देखा तो वीडियो ज़रूर देख लीजिए। यहाँ मैंने लिया एस्टिक एन जी फॉर, ये सिंटैक्स होता है। अब यहाँ पे एक वेरिएबल लिया जाता है लेट से, लेट डेटा, ऑफ ऑल डेटा, ठीक है। जो ऑल डेटा के अंदर डेटा हो वो सारे डेटा के अंदर आ जाए। अब मैं यहाँ पे सिंपली इंटरपोलेशन कराता हूँ, जो कि ये भी पॉइंट मैं कवर कर चुका हूँ पिछले वीडियो में, अगर नहीं देखा तो उसकी वीडियो देख लीजिए। अब यहाँ डेटा डॉट, यहाँ मैंने दिया नेम, ठीक है। इसी तरीके से मैं इसको कॉपी करूँगा और मल्टीपल टाइम पेस्ट कर लेता हूँ। और दूसरे पॉइंट पे है एज, एंड थर्ड है हमारा, थर्ड में हमारा है ईमेल, ठीक है। तो तीनों को, तीनों डेटा यहाँ पे हमारा अब शो होना चाहिए। तो एक बार ब्राउज़र पे आके आउटपुट देख लेते हैं। तो ब्राउज़र पे आए, यहाँ पे देखो नेम, एज, ईमेल दिख तो रहा है हमारा सारा का सारा डेटा, लेकिन एक टेबल फॉर्मेट में नहीं है। तो एक काम करते हैं, टेबल फॉर्मेट करने के लिए यहाँ पर हम देते हैं टेबल के साथ साथ बॉर्डर वन, सेव कर देते हैं। अब चेक करते हैं क्या टेबल बॉर्डर में आता है। देखो अब सेपरेट हो गया, एज के नीचे एज आ गया, ईमेल के नीचे ईमेल आ गया और नेम के नीचे नेम आ गया। बट यहाँ पर हमारा अभी भी सेम प्लेन टेक्स्ट है, टेबल हेडिंग नहीं है। तो अब इसके बारे में हम फिर से नेक्स्ट वीडियो में कभी देखेंगे डिजाइनिंग पे। ये हम डिजाइनिंग पार्ट नहीं, ये हम टीएस का पार्ट समझा रहे हैं मेन चीज़, ठीक है, टाइप स्क्रिप्ट का पार्ट, एंगुलर का पार्ट। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बूट स्ट्रैप इंटीग्रेशन। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care.